नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। The Hindustan time का आर्टिकल आपके सामने है, aim to increase interoperability Indian Navy on Malabar exercise 2021। 26 अगस्त से 29 अगस्त के बीच में होने वाली ये एक्सरसाइज मालाबार की, इसमें इंडिया और बहुत सारी अदर कंट्रीज में पार्टिसिपेट कर रही हैं। तो इस वीडियो लेक्चर से हम जानेंगे कि मालाबार एक्सरसाइज का स्टार्टिंग कब होती है, इसका मेन पर्पज़ क्या है, हिस्ट्री क्या है और किस टाइप की ड्रिल्स होती हैं और इसमें कौन-कौन से फ्रिगेट, डिस्ट्रॉयर्स, राइट, इन चीज़ों का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इसका कंप्लीट में डिटेल एनालिसिस किया जाएगा। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए क्या कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं उसको हम लोग अच्छे से जानेंगे इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से। अगर हम लोग प्रेजेंट में देखें तो एक ट्राइलेटरल नेवल एक्सरसाइज है, it involving United State, Japan and India as a permanent partner. बीच बीच में ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर ने भी इसमें पार्टिसिपेशन दिखाया है। 2007 में इसमें सिंगापुर का पार्टिसिपेशन आपको देखने को मिलता है। 2020 में आपको फर्स्ट टाइम क्वाड कंट्रीज एक साथ इस एक्सरसाइज में देखने को मिलती है, जिसमें आपको यूनाइटेड स्टेट्स, जापान, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया साथ में दिखती हैं। इस बार में भी 2020-21 में भी आपको यूनाइटेड स्टेट्स, जापान और इंडिया और ऑस्ट्रेलिया साथ में दिखेंगे। तो it will be the second times when the all four Quad countries are participating a single naval exercise, that is exercise Malabar. इस जो एक्सरसाइज हो रही है इसके अंदर बहुत सारी डाइवर्स एक्टिविटीज़ कराई जाएंगी, ranging from fighter combat operations, aircraft carrier through maritime interdiction operation, anti submarine warfare, amphibian operation, counter piracy operation, cross deck helicopter landing and anti air warfare operation. ये सारी चीज़ें इस एक्सरसाइज के अंदर इंक्लूड की जाएंगी। अगर मैं बात करूं पार्टिसिपेशन की, इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट करने वाला है I N S Shivalik, I N S Kadmatt और P eight I patrol aircraft. US की तरफ से आपका बिग हॉर्न रहेगा, P eight A air patrol aircraft रहेगा। इस तरह से जापान और ऑस्ट्रेलिया भी इसमें अपने अपने पार्टिसिपेशन दिखाएंगी। जापान की तरफ से पी वन पेट्रोल एयरक्राफ्ट है और बहुत सारी चीज़ें इसमें दिखेंगी। रॉयल ऑस्ट्रेलियन नेवी के हिसाब से देखें तो हमास वरंगमुगा इसमें पार्टिसिपेट करेगा। अब लोग हम लोग जान लेते हैं इस एक्सरसाइज की हिस्ट्री के बारे में। MALABAR EXERCISE 2021 में ये ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन होने वाला है मालाबार एक्सरसाइज का। इसकी स्टार्टिंग होती है 1992 में एक बायलैटरल एक्सरसाइज के रूप में। इसमें इंडिया और यूनाइटेड नेशन, यूनाइटेड स्टेट एक साथ पार्टिसिपेट करते हैं। इस दौरान जब 1992 में इस एक्सरसाइज की स्टार्टिंग होती है तो इसमें सिर्फ एक बेसिक एलिमेंट्री लेवल पे इसका स्टार्टिंग होता है, पासिंग एक्सरसाइज होती है और बेसिक मनूवर उसमें होते हैं। इसको नाइन जब इंडिया ने न्यूक्लियर टेस्ट किया था उस टाइम पर भी इस एक्सरसाइज को सस्पेंड कर दिया गया अमेरिका के द्वारा, बीच में इसको कंडक्ट नहीं कराई गई। इस अब देखिए, over the year exercise has been conducted in the Philippine Sea, off the coast of Japan, Bay of Bengal और अरेबियन सी में रेगुलर बेसिस पे, एनुअल बेसिस पे ये सारी चीज़ें कंडक्ट कराई जाती हैं। 2007 में आपको मैंने बताया कि सिंगापुर ने इसमें पार्टिसिपेट किया था along with Japan, Australia, US and India. Annual basis exercise है।
और जापान ने इसमें पार्टिसिपेशन दिखाया था 2009 से रेगुलर बेसिस पे, 2011 में किया, 2014 में किया और रेगुलर पार्टिसिपेंट इस एक्सरसाइज का बन जाता है और 2015 में उसको एक परमानेंट मेंबर बना दिया जाता है। इसीलिए हम लोग MALABAR EXERCISE को क्या बोलते हैं, ट्राइलेटरल नेवल एक्सरसाइज। अब हम लोग जान लेते हैं कि 2021 में आपको क्या देखने को मिलेगा और इस एक्सरसाइज का मेन पर्पस क्या रहने वाला है, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। मालाबार 2021 में अगर मैं इसमें देखें तो इसमें कॉम्प्लेक्स एक्सरसाइजेस इंक्लूड होने वाली हैं। इसमें आपको anti surface, anti air, anti submarine warfare drill और अदर मैन्यूवर इसमें इंक्लूड हैं और टैक्टिकल एक्सरसाइजेस इसमें इंक्लूड होंगी। अगर मैं एम की बात करूं तो ये इसका एम है इंटरऑपरेबिलिटी को इंक्रीज करना बिटवीन पार्टिसिपेटिंग नेवीज और कॉमन अंडरस्टैंडिंग करना एक दूसरे के बीच में, जितने भी मैराइन सिक्योरिटी ऑपरेशन इसमें एक दूसरे के बीच में अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो सके। और दूसरी बात है, exercise will provide an opportunity for participating navy to derive benefit from each other expertise and experience. और दूसरा अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर इसका ये सारी जितनी भी पार्टिसिपेटिंग नेवीज हैं उनका एक ही कॉमन गोल है, shared vision for free open and inclusive Indo Pacific region और मैरीटाइम जो सिक्योरिटी को इसको बूस्टअप करना है। इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.